तो मैं कहना चाहता हूँ अभी नहीं तो कभी नहीं अब कोई आस्ता नहीं रह गया सुप्रिम कोट का जो रवया है मैं उसकी भशना करता हूँ बहुत सारे मामलों में सुप्रिम कोट ने जहां अबस्तिक नहीं था बने ने दिये लेकिन अजुद्या के मामले में टालने का काम तर्म अठोल का कम तब मैं अपनी सरकार से बोधी सरकार से अपनी भाजपा सरकार से अपेक्षा रखता हूँ कि सोवनाथ की तरह पर लोगसवा में कानू बनाया जाए और 2019 के लोग सवा के चुनाव से पहले ही अयुद्या में मंदर का जर्मार प्रारम कर दिया जाए और कर दिया जाए नहीं होगा हमारे भाईया जी जोशी जी आपने दीवर देखा होगा शरकारवा वो कहें थे दर्शन करने के लिए रामदला को प्रणाम करके आए और गाये अब की दर्शन करने आऊना तो भग में दर्शन करने आऊना मैं ते बाल वाले भगवार के दर्शन करने नहीं आऊना किसी 25 तारिक को बड़ा लश्करी बहेंकर संबेर होने वाला है अयोध्या में यहां से भी करीब पचैतर बसे उन्नाव से जाने वाले हैं जिने अफसर मिले वसी जाईएगा हम सब आँजाने वाले हैं तो पित्याधर जी हम आपको भी बताते हैं कि 2019 के लोग सभा में जाने से पहले उसकी गोशना पहुने से पहले अहित गामे मंद्र का निर्मान प्रारम हो जाएगा अब उसके लिए चाहे तो सरकार को अध्यादेश लाना पड़े चाहे लोग सभा में कानून बनाना पड़े या नरसिंगा राव ने जमीन अधिक्रहित कर ली थी वो राम जिरुम नियास को देनी पड़े या कोई भी रास्ता निकले मैं आज नहीं उटा सीथा बोलने लगाओ मैं राई मीती में जब आया तो पहला मेरा स्टेट्मेंट था मत्रा में कि अयुत्या मत्रा कासी तो छोड़ो राजा भीया कि मंद्र की विरोदी विस्टा की स्याख्र घरी अर्ण में युद्या में कि मंसाने रहरे suchen सब्सक्राइब करें एक इंच भी पीचे हटने वाले नहीं है मां मंद्र था मंद्र है और भगवान का अध्वी मंद्र बनने वाला है